हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है। कृष्णा और राम यहाँ पर सो रहे हैं और यहाँ पर सो रही है राधा और अरे ये क्या, श्याम कहाँ पर है? चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। और यहाँ पर श्याम अपनी ट्रॉली के साथ खेल रहा होता है। <laughs> ट्रॉली ट्रॉली खेलना है। अरे ये क्या, लगता है श्याम रात भर सोया नहीं है, अपने ट्रॉली के साथ ही खेल रहा है। ट्रॉली ट्रॉली। और फिर तभी वहाँ एक जंगली कुत्ता आ जाता है। अरे ये क्या, ये जंगली कुत्ता तो राधा के घर में ही जा रहा है। और यहाँ पर ये कुत्ता बहुत ज्यादा भूखा रहता है और बर्तनों में जाकर झांकने लगता है। अरे ये क्या, लगता है कुत्ता कुछ ज्यादा ही भूखा है। और यहाँ पर श्याम कुत्ते को देख लेता है। <laughs> डॉगी डॉगी। और यहाँ पर श्याम डॉगी के पास जाने लगता है। और यहाँ पर ये कुत्ता श्याम को देखकर डर जाता है और वहाँ से जल्दी जल्दी भागने लगता है। डॉगी डॉगी रुको रुको, डॉगी डॉगी। और फिर तभी अचानक वो डॉगी रुक जाता है और श्याम के पास देखने लगता है। अरे ये क्या, कहीं डॉगी श्याम को काट ना ले। और यहाँ पर श्याम बिल्कुल भी नहीं डर रहा होता है। <laughs> डॉगी प्यारे डॉगी, प्यारा डॉगी <laughs> डॉगी। और फिर यहाँ पर कुत्ता अपनी दुम हिलाने लगता है। और यहाँ पर सोनम और सिया भी साइकिल चलाते हुए आ रही होती है। One two three, one two three, one two three. अरे सोनम मैं थक गई हूँ, अब मैं ये साइकिल सीधा घर पर लेकर जाऊंगी। चलो अब जल्दी से। अरे नहीं मासी, आप ऐसा नहीं कर सकती है। मम्मी ने बोला है कि पांच चक्कर लगाना है और अभी तीन ही राउंड हुए हैं, दो राउंड और बाकी है। चलिए जल्दी से। अरे क्या सोनम, तुम और दीदी सेम हो, एक जैसे, हमेशा मेरे पीछे पड़ी रहती हो। मैं आखिर कौन से एंगल से मोटी दिखती हूँ, हाँ, जो मुझे इतना ज्यादा काम करवा रही है। अरे मासी चलिए, आपकी शादी है, आपको थोड़ा पतला और होना पड़ेगा। चलिए चलिए। अरे रुकिए रुकिए मासी रुकिए। अरे सोनम अब क्या हो गया? अरे मासी वो देखिए श्याम, श्याम के पीछे लगता है कुत्ता लगा हुआ है, कहीं वो काट ना ले श्याम को। अरे सोनम तुम भी ना, वो कुत्ता श्याम के साथ खेल रहा है ना कि उसे काटेगा। तुम भी ना, चलो हम चलते हैं, अभी तो मुझे दो राउंड और लगाने हैं। अरे मासी आप क्या बोल रही हैं, हमें श्याम को बचाना पड़ेगा वरना वो कुत्ता सच में श्याम को काट लेगा। वो ना जंगली कुत्ता है, उसने बहुत सारे लोगों को काटा है। चलिए ना, जाइए उसे जल्दी से बचाइए बेचारा श्याम। अरे क्या सोनम, तुम तो पीछे पड़ गई। श्याम को बचाने के लिए राम है ना, तुम चिंता मत करो, चलो हम चलते हैं। अरे मासी आप तो बहुत ही खुदगर्ज हैं, बेचारे श्याम को ऐसे ही छोड़ के चली जाएंगी, आप तो बहुत ही बुरी हैं। अच्छा तो ठीक है, लेकिन फिर दीदी ने डांटा लेट होने के लिए तो तुम्हारा ही नाम फंसेगा, ठीक है ना। मैं जाकर बचाती हूँ श्याम को। ये लड़की ना मुझे हरदम फंसा देती है। और फिर यहाँ पर सिया श्याम के पास जाने लगती है। तुम यहीं पर रुकना, मैं आती हूँ, ठीक है ना।
अरे देखो तो जरा, ये कुत्ता तो सच में बहुत ही डरावना है। ए कुत्ते हट हट हट, खबरदार जो तुमने श्याम को काटा, चलो हटो यहाँ से, दूर दूर दूर, चलो जाओ यहाँ से। अरे ये तो मेरे पास ही देख रहा है, हटो हटो यहाँ से हटो। और फिर यहाँ पर कुत्ते को गुस्सा आ जाता है और वो सिया के पीछे पड़ जाता है। अरे तुम मेरे पास क्यों आ रहे हो, हटो हटो यहाँ से, हटो, जाओ जाओ। अरे सोनम देखो देखो, अरे अरे मासी संभल कर, कहीं वो कुत्ता आपको काट ना ले, ध्यान से ध्यान से देखिए, वो कुत्ता आपके पास ही आ रहा है। चलो हटो हटो यहाँ से, हटो हटो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, चलो जाओ यहाँ से, जाओ जाओ। और यहाँ ये कुत्ता बहुत ही ज्यादा गुस्से में होता है और वो सिया को काटने लगता है। आ, अरे अरे सोनम बचाओ मुझे, हाँ ये कुत्ता तो मुझे काट रहा है। आ देखो तो इस लड़की ने मुझे कितना बुरा फंसाया। अरे बचाओ राम, बचाओ मुझे, हट हट हटो यहाँ से, जाओ यहाँ से, जाओ, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, हटो, दूर दूर भागो यहाँ से, भागो भागो यहाँ से, जाओ यहाँ से जाओ। और यहाँ पर सिया कुत्ते को भगा रही होती है, हटो यहाँ से, जाओ जाओ, मुझे मत काटना। अरे नहीं, इस कुत्ते को मैं कैसे भगाऊं, चलो जाओ यहाँ से, हट हट। और यहाँ पर कुत्ते को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो सिया के पैर में काटने लगता है। अरे डॉगी तो मासी को काट रहा है। अरे डॉगी भागो वहाँ से, भागो, क्यों काट रहे हो मेरी मासी को, मत काटो, हटो हटो वहाँ से जाओ। अरे गंदे डॉगी मेरा पैर छोड़ो, आ बचाओ कोई बचाओ, आ आ छोड़ दो मेरे पैर को। अरे नहीं दीदी बचाइए मुझे। अरे ये क्या, कुत्ते ने तो सिया को बहुत ही ज्यादा जख्मी कर दिया। अरे मेरा पैर, हाँ बहुत ही ज्यादा दर्द कर रहा है दीदी, <laughs> इस कुत्ते ने मुझे बहुत ही जोर से काट लिया है। सोनम बचाओ मुझे, जल्दी करो, लगता है ये कुत्ता आज मुझे कच्चा चबा जाएगा। <laughs> बचाओ कोई बचाओ। अरे कुत्ते हट हट, जाओ यहाँ से भागो। अरे नहीं, कुत्ता तो भागने का नाम ही नहीं ले रहा है। एक काम करती हूँ, जाकर किसी को जगाती हूँ, किसी को बुला कर लाती हूँ। मासी आप यहीं पर रुकिए, मैं अभी आती हूँ। चलो चलो जाती हूँ जल्दी से। मासी मैं बस अभी आई, किसी को बुला कर लाती हूँ। अरे सोनम तुम क्यों ऐसे जा रही हो, मुझे बचाओ, मुझे अकेला मत छोड़ो। पता नहीं मैं कहाँ फंस गई। हाँ मेरा पैर, कहीं इस कुत्ते ने मेरा पूरा पैर तो नहीं चबा लिया है। अरे नहीं, चलो चलो जल्दी जाती हूँ, जल्दी जाती हूँ। हाँ राम को जगाती हूँ, वो मेरी सिया मासी को बचा लेंगे। राम राम उठो जल्दी से, उठ जाओ जल्दी से, देखिए सिया मासी खतरे में है, उठो जल्दी उठो। अरे ये क्या, ये तो उठने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, उठो उठो जल्दी उठो। अरे भाई ये कौन है मुझे परेशान कर रहा है, ठीक से सोने भी नहीं देते। वैसे भी जीजू की वजह से मैं रात भर नहीं सो पाया, उनके खराटों की वजह से मैं नहीं उठने वाला। अरे ये क्या, अरे राम उठ जाओ, सिया मासी खतरे में है, उठो जल्दी। क्या क्या, कहाँ है मेरी सिया? अरे सिया को क्या हुआ, कहाँ है सिया? अरे कौन है, कौन है, अरे कौन है यहाँ पर तो कोई भी नहीं दिख रहा। कहाँ पे है सिया, मेरी सिया को क्या हुआ? अरे बुद्धू राम नीचे देखो, मैं हूँ सोनम। अरे क्या सोनम, अरे क्या हुआ सोनम, क्यों तुम इतने जोर जोर से चिल्ला रही थी, कहाँ पर है सिया? अरे अरे राम वहाँ पर, वहाँ पर सिया मासी को कुत्ता परेशान कर रहा है, उस कुत्ते ने सिया मासी को बहुत ही काटा है, जल्दी चलिए जल्दी चलिए, उन्हें बचाना पड़ेगा।
अरे क्या कुत्ता, अरे मेरी सिया कितनी नाजुक है। अरे अरे चलो मैं जाकर लेकर आता हूँ, अपनी लाठी लेकर आता हूँ। आज उस कुत्ते को मैं नहीं छोड़ूंगा, उसने मेरी सिया को आखिर कैसे परेशान किया, आज देख लेना उसे मैं नहीं छोड़ूंगा। अरे अरे ये क्या सिया, तुम ठीक तो हो ना? हाँ राम, इस कुत्ते ने मुझे बहुत ही जोर से काटा है। रुक जा कुत्ते, मैं तुझे अभी बताता हूँ, रुक, कहाँ भाग रहा है? और फिर यहाँ पर कुत्ता डर के मारे वहाँ से भाग जाता है। हम्म, भाग गया, वरना इसे मैं अभी बताता। अरे ये क्या, चलो जाकर सिया को देखता हूँ। अरे सिया तुम ठीक तो हो ना? अरे नहीं सिया। और फिर तभी यहाँ राधा भी जाग जाती है। हाँ अरे कैसे शोर है, चलो जाकर देखती हूँ आखिर सब क्या हो रहा है। हो अरे राधा, और कौन, तुम्हारा भाई है, तुम्हारा भाई जो चिल्ला रहा है इतना गला फाड़ फाड़ कर। अरे क्या श्याम के पापा, आप तो जब देखो तब मेरे भाई के पीछे पड़े रहते हैं। हाँ वो आपसे ज्यादा हैंडसम है ना, इसीलिए आप उसे चिढ़ते हैं। <laughs> मुझे सब पता है। अरे क्या वो और मुझसे ज्यादा हैंडसम है? हो, कुछ भी हो। <laughs> श्याम के पापा भी ना। अरे अरे ये क्या, ये सब क्या हो रहा है यहाँ पर? अरे सिया, सिया को क्या हुआ? अरे नहीं, ये सब क्या हो रहा है? अरे अरे राधा क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हुआ है सिया को? यहाँ पर क्या कर रही है सिया? श्याम ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, देखो। अरे दीदी देखिए, सिया को कुत्ते ने काट लिया है, अब हम क्या करें? अरे क्या कुत्ता कैसे? हाँ राम, बहुत ही दर्द हो रहा है मेरे पैरों में। और यहाँ पर सिया बेहोश हो जाती है। अरे ये क्या, सिया तो बेहोश हो गई। अरे अरे दीदी देखिए ना, मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। लगता है सिया को बहुत दर्द हो रहा है, अब मैं क्या करूँ, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। दीदी मेरी सिया को कुछ होना जाए, जल्दी से कुछ बताइए। अरे निठल्ले राम, ये तुम क्या बोल रहे हो पागल, तुम्हें इसे डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए। और क्या कर सकते हो तुम, जल्दी करो, सिया को हॉस्पिटल लेके जाओ। और क्या, इस लड़के को इतना भी नहीं पता कि क्या करना चाहिए, अगर कुत्ता काट ले तो जल्दी से इसे हॉस्पिटल लेकर जाओ। अरे हाँ हाँ जीजू, लेकिन इसमें डांटने वाली क्या बात है, मैं वही तो पूछ रहा था, चलो जाता हूँ। देख रही हो ना राधा, मैं तो बता रहा हूँ कि ये लड़का सिया के लिए सही नहीं है, एक नंबर का लापरवाह लड़का है, सिया का ख्याल नहीं रख पाएगा, मुझे तो नहीं लगता। बस करिए श्याम के पापा, अब आप कुछ भी मत बोलिएगा उन दोनों के बारे में। हैं, बड़े आए। और तुम राम ध्यान से लेकर जाना सिया को धीरे धीरे, ठीक है ना? ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, अगर मेरी सिया मासी को कुछ हुआ ना तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, देख लेना। <laughs> मम्मी सोनम है, है मम्मी। अरे ये कि लड़का तो रोने लगा, राधा आंटी को बुला रहा है, चलो मैं चुप ही बैठती हूँ। अरे सिया तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ हॉस्पिटल, ठीक है ना, तुम ठीक हो जाओगी। अच्छा दीदी मैं जा रहा हूँ। ठीक है सिया चलो हम चलते हैं। और यहाँ पर राम सिया को जल्दी जल्दी हॉस्पिटल लेकर जा रहा होता है। और तभी वहाँ राधा के घर पे चंदा आ जाती है। अरे राधा, सिया और सोनम यहाँ पर आए हैं क्या? मैंने उन्हें कब का एक्सरसाइज के लिए भेजा था, लेकिन ये दोनों लड़कियाँ अभी तक वापस नहीं आई।
अच्छा तो तुम यहाँ पर हो। अरे सोनम, सिया कहाँ पर है? तुम अकेली यहाँ पर क्या कर रही हो? गैया के साथ खेल रही हो और सिया कहाँ पर है? अरे मम्मी, वो सिया मासी को हॉस्पिटल लेके गए हैं राम। क्या हॉस्पिटल? ये सब क्या हो रहा है सोनम, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। हॉस्पिटल क्यों गई है सिया? अरे मम्मी, वो सिया मासी को कुत्ते ने काट लिया है, इसीलिए राम अंकल लेकर गए हैं उन्हें। क्या कुत्ते ने काट लिया है? अरे अरे राधा, ये मैं क्या सुन रही हूँ, मुझे बताओ ठीक से आखिर क्या हुआ है। अरे हाँ दीदी, वो ऐसा हुआ कि मुझे भी नहीं पता। दोस्तों, हमारे आगे की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.